Hey guys welcome back to my channel मैं हूं रिम्पी और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल lifestyle with RIM में। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ Alps Goodness का Rosemary वाटर तो मैं आप लोगों को टू बी वेरी फ्रैंक एकदम क्लियर कर देती हूँ कि ये कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, इसलिए प्लीज़ मुझे कोई कमेंट मत करना कि ये पेड प्रमोशन वीडियो है और आपने पैसे के लिए ये इस प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो एंड ऑल। तो आप लोगों को मैं बता दूं, ये प्रोडक्ट मैंने अपने पैसे से ख़रीदा है और बाय गॉड ये प्रोडक्ट इतना अच्छा है कि आप लोग ट्रस्ट नहीं कर पाओगे, इतना अच्छा ये प्रोडक्ट है। तो आप लोग देख पा रहे हो मेरे छोटे छोटे से बेबी हेयर्स आए हुए हैं, देख पा रहे हो ना? ये यहाँ पे देखो, ये बहुत सारे मेरे हेयर सिर पे ना बहुत सारे बेबी हेयर आए हुए हैं। यहाँ पे देखो ये है बेबी हेयर, छोटे छोटे से बाल है। मैं इस प्रोडक्ट को कुछ दिन से यूज़ कर रही हूँ। ऑलरेडी मेरा एक ये बॉटल खाली हो चुका है, ये भी हाफ खाली हो चुका है, तो और एक बॉटल है वो भी खाली हो चुका है। तो मैं इतना सारा प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद आप लोगों को रिव्यू दे रही हूँ। देख रहे हो ना, खाली है ये, और इसका भी ऑलरेडी हाफ खाली हो चुका है। तो इतना यूज़ करने के बाद आप लोगों को मैं रिव्यू देने जा रही हूँ। तो ये है rosemary rosemary water Alps Goodness का। ये देखो, ये Alps Goodness का Rosemary वाटर है फॉर थिक हेयर, ठीक है। अपने बालों को घना, लंबा, मजबूत बनाने के लिए हम लोग ये Rosemary वाटर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये देख लो, सबसे पहला और सबसे गुड चीज़ इसमें क्या है, ये सिलिकॉन फ्री है, ठीक है, ये सल्फेट फ्री है और ये पैराबिन फ्री है। तो ये तीनों चीज़ जो चीज़ में होता है, यदि हेयर में सिलिकॉन तो फिर भी फेस पे चल जाता है, लेकिन हेयर के लिए सिलिकॉन सही नहीं है। तो ये जो प्रोडक्ट है ये सिलिकॉन फ्री भी है, सल्फेट फ्री भी है और पैराबिन फ्री भी है, जो कि हम लोगों के लिए समझ जाओ ये एक क्या बोलते हैं उसे, एक गिफ्ट समझ जाओ, एक गिफ्ट है हमारे हेयर के लिए ये, ठीक है। और सबसे पहला चीज, ये एनिमल टेस्टेड बिल्कुल नहीं है, इस इंसान पे यूज किया गया है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है क्रुएल्टी फ्री और ये है आर्टिफिशियल कलर फ्री, ठीक है। इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर वगैरह कुछ भी नहीं मिलाया गया है, ठीक है। इसलिए that's why ये पूरा वाइट दिख रहा है, है ना, ट्रांसपेरेंट टाइप। तो ये है हुआ। अच्छा, इसको लगाने से होता क्या है, Rosemary वाटर। Rosemary हमारे हेयर के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है ये मैं आप लोगों को सबसे पहले क्लियर कर देती हूँ।
तो रोजमेरी ना सबसे पहले हेयर ग्रोथ को ग्रोथ को not growth hair growth को स्टिमुलेट करता है, ठीक है? हेयर ग्रोथ करता है जिनका समझ जाइए आप लोग कि हेयर बढ़ना बंद हो चुका है, बंद नहीं, जिसका बहुत ही ज़्यादा स्लो हेयर ग्रोथ होता है, उनके लिए तो एक वरदान सा है ये Alps Goodness का oil sorry Alps Goodness water. ये हमारे स्किन के pH balance, skin means head, ये जो हम लोगों का हेड है ना, ये हेड का पीएच बैलेंस को मेंटेन करके रख, इंक्रीज शाइन हमारे हेयर पे बहुत शाइन लेकर के आता है, ठीक है। बहुत लोगों का हेयर ऐसा होता है कि हेयर पे कोई शाइन नहीं है, हेयर बहुत ही गंदा सा देखने में लगता है। यदि आप शैम्पू भी करते हो तो भी उसका टेक्सचर उतना अच्छा नहीं होता है, बहुत ही अजीब सा हेयर लगने लग जाता है। तो ये हेयर के टेक्सचर को भी अच्छा करता है, स्कैल्प के हेल्थ को अच्छा करता है। आपके हेयर से डेंड्रफ चला जाएगा, ईचिंग चला जाएगा, हेयर ग्रोथ में बहुत ज़्यादा आप लोगों को हेल्प मिलेगा। तो ये रोजमेरी उसमें भी वर्क करता है, ठीक है। और क्या है, इसे ना आप लोगों को अपने हेयर पे एटलीस्ट तीन बार, इसमें ट्विस ट्विस वीकली लिखा हुआ है, लेकिन एटलीस्ट तीन बार हम लोगों को यूज़ करना है वीक में। यदि आप चाहे डेली यूज़ करना तो जैसे आप स्किन के लिए अपना टोनर यूज़ करते हैं वैसे ही Alps Goodness का ये जो Rosemary वाटर है ये भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला चीज़ है गाइज कि ये हम लोगों के लिए जिनके भी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है ना, उनके लिए ये एक अवतार है। हाँ, अवतार है। मेरा हेयर ग्रोथ इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ है। उसके बाद मेरा जितना भी हेयर फॉल हुआ था वो सारा अभी ग्रोथ हो रहा है। एज you can see यहाँ पे बहुत ही छोटे छोटे से हेयर है, बहुत ही छोटे छोटे से। ये देखो गाइस, ये देखो, बहुत सारे मेरे हेयर पे बेबी हेयर आ चुका है हेड पे। तो मैं इसको बहुत अच्छा मानती हूँ, इसलिए मैं आप लोगों को भी इसका सजेशन देती हूँ। यदि आप लोगों को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हेयर फॉल है, बहुत ही सीवियर केस है, तो आप डॉक्टर के पास जाओ। यदि आपको नॉर्मल हेयर फॉल हो रहा है तो you can go for this. तो गाइज मैंने आप लोगों को बता दिया है कि ये हेयर ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है, आपके सारे डेंड्रफ के प्रॉब्लम को ख़त्म करता है, स्कैल्प का पीएच लेवल को मेंटेन करके रखता है। तो इसके बहुत सारे अच्छे अच्छे से गुण हैं जो कि Rosemary वाटर में, और ये ऑर्गेनिक है, इसमें कोई केमिकल नहीं है, ये क्रुएल्टी फ्री है, सल्फर फ्री है, सल्फेट फ्री है, सब फ्री है। लेकिन ये प्रोडक्ट खरीदने के लिए पैसे लगते हैं, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि इसे यूज कैसे करना है। तो इसे हम, मैं कैसे यूज करती हूँ, मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूंगी। तो चलिए यूज करते हैं। और गाइज मैं आप लोगों को बता दूं, यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो गाइज बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ कि इसे यूज कैसे करना है। तो करना क्या है, ये मैंने बड़ा वाला बॉटल बॉटल मंगवाया था। ये थोड़ा सा गिर रहा है, थोड़ा सा मैसी हो रहा है, ठीक है। इसकी एक बूंद भी वेस्ट नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो ये बड़ा वाला बॉटल खोलना है और ये जो मेरा बॉटल ख़त्म हो चुका है ये वाला, तो इसे इसमें मैं डाल दूंगी। ये अभी फुल हो चुका है और ये हाफ से भी कम हो चुका है। तो तो ये वाला ऐसे डालने के बाद आप लोगों को क्या करना है कि ये नॉर्मली जैसे हम लोग अपने स्कैल्प पे कोई भी चीज़ स्प्रे करते हैं उस तरह से स्प्रे करना है। यहाँ पे ना आप लोगों को एक और चीज़ मैं बताऊं, एक और चीज़ बताती हूँ। ये जो बड़ा वाला बॉटल है, तो ये बड़ा वाला बॉटल इसलिए दिया गया है कि आप छोटे वाले बॉटल में पोर करके आप इसे यूज कर पाए। अब ये छोटे वाले बॉटल का मैं सबसे अच्छा चीज बताती हूँ। ये क्या है ना, यहाँ पे ऑन और ऑफ का सिस्टम है। ये ये दिख रहा है, ये देखो, ये ऐसे और ये ऐसे। तो ये ऐसे किया ना मैंने तो ये ऑन हो गया। ये देखो, नो, ये ऑफ हो गया, अब ऑन हुआ, देखा। ये इस तरह से ऑन ऑफ का सिस्टम दिया हुआ है। यदि कोई बच्चे के हाथ में तो नहीं देना, क्योंकि, और हाँ इसमें दिया हुआ है ना, avoid, keep away from direct sunlight and heat, avoid contact with eyes. तो आंख बचा करके रखें, ठीक है। आप जब स्कैल्प पे स्प्रे करते हैं ना तो आंख बचा के रखें। चलिए बिना कोई बकबक के मैं आप लोगों को आगे और भी बातें बताती हूँ। तो ये जो दिया हुआ है ये ऑन ऑफ का सिस्टम दिया हुआ है, और ये दिया हुआ है कि आप इससे बहुत ही इजीली कर सकते हो। अगर आप डायरेक्ट इससे करते हो ना तो आपको क्या करना होगा, कोई कॉटन में इसे लेना होगा, लेने के बाद आपको स्कैल्प पे इस तरह से धीरे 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 करके देना होगा। और यदि आप ये स्प्रे बॉटल खरीदते हो तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगी कि पहले जब आप खरीदो तो ये स्प्रे बॉटल खरीदो, आफ्टर that जब आपको लेना होगा तो आप ये लेना। ये आपके पैसे बचाता है और ये बॉटल के भी पैसे ले जाते हैं।
तो इसलिए मेरे पास दो है। आइए इसका यूज़ बताते हैं। तो आपको करना कुछ भी नहीं है, ठीक है? करना कुछ भी नहीं है, स्कैल्प को ऐसे ओपन करना है। स्कैल्प ऐसे ओपन करने के बाद स्कैल्प पे इस तरह से स्प्रे कर देना है। मुँह में चला गया, कुछ नहीं बोलूँगी, मुँह में चला जा रहा है। आपको अपने ऑल ओवर स्कैल्प पे इस तरह से करके स्प्रे कर देना है, ठीक है। ये ना मैं जब भी स्प्रे करती हूँ ना, मेरे मुँह में चला ही जाता है, कुछ नया चीज नहीं है मेरे लिए। रोजमेरी सबसे पहले तो Hair Growth में बहुत अच्छा माना गया है, हेयर को ग्रोथ करता है बहुत ही फास्ट, ठीक है। जिनका Hair Growth बहुत ही स्लो है वो इसे यूज कर सकते हैं। आफ्टर that ये डैंड्रफ को कंट्रोल करता है, जो दो नंबर है वो डैंड्रफ को कंट्रोल करता है। इम्प्रूव हेयर टेक्सचर, आपके हेयर के टेक्सचर को सही करता है। यदि आपका हेयर बहुत ही डल ड्राई सा है तो ये उसको भी बहुत अच्छा करता है। प्रिवेंट ऑफ हेयर लॉस, देखेंगे कि बहुत लोगों को बाल्डनेस का प्रॉब्लम होता है, गंजापन का शिकार हो जाते हैं बहुत से लोग, तो ये जो Alps Goodness वाटर है ना, ये लगाएँगे यदि आप तो ऐसा कुछ नहीं होगा। हाँ, यदि आप लोगों का हार्मोनल कुछ इशू है, यदि आपका जेनेटिक्स में ये चीज़ है तो हो सकता है, लेकिन ऐसे इमेच्योर जिसको बोलते हैं ना, इमेच्योर टाइमिंग से हो जाना, तो वो चीज़ नहीं होगा।
Rosemary वाटर को अपने स्कैल्प पे तो अप्लाई करना ही है, स्कैल्प के साथ साथ आपको अपने फुल हेयर लेंथ में भी अप्लाई करना है, जिससे आपका हेयर का जो पीएच बैलेंस होता है वो मेंटेन रहे और हेयर में शाइन बना रहे। तो रोज़मेरी जो वाटर है वो हमारे स्कैल्प के लिए और हेयर के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा अच्छा होता है। इससे Hair Growth होता है, डैंड्रफ का कंट्रोल होता है, इम्प्रूव हेयर टेक्सचर होता है। After that prevents of hair loss, आप जितने भी हेयर लॉस आपको बहुत ज़्यादा हो रहा है तो वो भी आपके हेयर में कम हो जाता है। इंक्रीज शाइन, और आपके हेयर पे ना बहुत ही एक अच्छा सा शाइन देखने को मिलेगा। तो इसे वीक में एटलीस्ट थ्री डेज़ यूज़ करें और इसे यूज़ करने के बाद एक घंटे के बाद भी आप अपने हेयर वॉश कर सकते हैं या फिर एक दिन रखने के बाद भी हेयर वॉश कर सकते हैं। तो हेयर वॉश ज़रूरी तो है, लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये बिल्कुल भी नॉन स्टिकी है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, तो आप इसे कभी भी यूज़ कर सकते हो, ओवरनाइट भी रख सकते हो।
और स्प्रे करने के बाद आप इस तरह से अपने पूरे सिर पे आगे पीछे चारों तरफ, अपने हेड के चारों तरफ आप लोगों को स्प्रे करना है। तो या गाइज वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। सो गाइज यदि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें यदि आप मेरे चैनल पे न्यू हैं। और यदि आपने अभी तक बेल बटन नहीं दबाया है तो जल्दी से दबा दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाए। तब तक के लिए मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। See you soon, bye bye.